हलो दोस्तो मैं रिश्यानन्द आप लोग का स्वागत करता हूं मेरे ऑफिशियल यूटीब चैनल पर जिसका नाव है वैदि गणीद तो दोस्तो यह क्वाइटिटिटीटीटीट वै अरुन शर्मा स्वाइट वी चल रही है ठीक है यह आट वी सिरीज है और इस सिरीज में आपको प्रॉफिट लॉस का स्वाइशन देखने को मिलने वाला है और यह कौन से बुक की मैं करवा रहा है यह आपको हाँ टू प्रिपेर फॉर क्वा यहाँ पर सॉलिशन देखने को मिलने वाला है यह अरुन शर्मा के द्वारा यह बुक लिखी गई है और यह बुक काफी अच्छे बुक है अगर आप इससे सीजिल का प्रिपरेशन कर रहे है या फिर सीएचसल का या फिर सीपियो के एक्जामनेशन का या फिर होगी आपक यहाँ पर सॉलिशन देखने को मिलने वाला है बहुत यह सिंपल तरीके से मैंने बताने ही कोशिश की जहाँ पर कंसेट की जरूत है वहाँ पर कंसेट वी मैंने बता है ठीक है तो यहाँ पर आभी आपको जो है वो लेवल वन शुरू कर रहा हूं मैं ठीक है अभी लेवल इस वीडियो का आपको PDF format जो है, उसका लिंक आपको नीचे description box में मिल जाएगा, आप चाहो तो वहाँ से डाउलोड करके आपको feature reference के लिए रख सकते हो, otherwise no issue, मेरे WhatsApp का ग्रूप है और जो मेरे Telegram का ग्रूप है, उसका भी लिंक आपको नीचे description box मिल जाएगा, आप चाहो तो आप मेरे साथ वहाँ पर जोड़ सकते हो, तो चलिए दोस्तो लेट नहीं करते हैं, एक एक करके question लेते हो, उनका solution देखते हैं, तो दोस्तो पहला सवाल आपकी screen पर है, पहला सवाल क्या है, अरन मर्चंट makes a profit of 20% by selling आरन at 25 per quintal, ठीक है, if he sells the iron at 22.50 per quintal, what is his profit percent on the whole investment, ठीक है, देखिए, क्या बोल रहा है यहाँ पे, कि एक एरन मर्चंट है, वो उसको profit होता है 20% का, जब वो 25 रुबया पर quintal वो क्या करता है, बेजता है, ठीक है, अब क्या बोल रहा है कि उसी iron को, अगर वो 22 रुबया पचास पैसे per quintal अगर बेच रहा है, तो बाइसाब उसको कितना profit होगा, यह चीज, उसको पूरे investment है, उसको कितना profit होगा, यह चीज यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है, समझ गयोगे सवाल को, चलिए, आ 20 प्रतिशत का profit हो रहा है, जब वो 25 रुबया बेच रहा है, तो कितने से profit हो रहा होगा, इसको करूँ फ्रेक्शन में चेंज करो, तो 1 by 5 से क्या हो रहा है, यह increase हो रहा है, यह चीज मैंने बताया है अपने first वीडियो में, इसी का पहला question से लेकर जो दसवा question है, वहाँ प 1 by 6 से decrease होना चाहिए, clear है, तो 1 by 6 से क्या होगा, यह decrease होगा, तो मैं यहाँ बोल सकता हूँ कि CP, यह क्या होगा, आपका SP हो गया, बेच रहा है, तो यहाँ पर जो आएगा, मेरा क्या हैगा, CP आएगा, समझ रहा है बात को यहाँ तक, तो CP जो हो जागा, वो मेरा कितने बर बटे में 6, और यह आपको अगर मैं और solve करता हूँ तो यह हो जागा, कितना आपका, 125 बटे में 6, clear है, अब क्या बोल रहा है कि उसको मुझे बेचना 22,50 पैसे में, ठीक है, अभी क्या था, 25 का बेच रहा था, अब कितने में बेचना 22,50 पैसे में, मतलब कि आप cost prices का कितन बटे में 6 है, इसको बेचना कितने में चाहरा है, यह 22,50 पैसे में बेचना चाहरा है, अगर मैं इसको fraction में लिखूँ तो कुछ इस तरीक से लिख सकता है, 225 बटे में 10, कोई दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है, इसको मैं और काट सकता हूँ, तो काटूंगा, तो कितना ज प्रसर प्रोफित मुझे निकालना, तो कितना हो जागा? 6 हो जाएगा, 3 3, 5 से 15 हो जाएगा और 3, 4 से 12 हो जाएगा मतलब 135 माइनस 125 हो जाएगा clear है यहाँ तक, और यहां पर 125 बटे में 6 हो गया, यह क्या हो जाएगा 100 हो जाएगा, 6 चैक्या हो गया, cancel out हो गया और यह कितना लिख सकते हैं 10 बड़े में क्या लिखनेगे 125 और into क्या हो जब तुदि यही जो हमारे यहाँ पर जवाव आपज आ गया वही हमारे क्या हो जागा अंसर हो जाएगा ठीक है यह इनस चला जाना चीजब 25 हो जाएगा और यह 2 हो जाएगा ठीक है यह कितने से चार से चला जाएगा कितना हो गया यहां पर 8% तो 8% क्या हो गया हमारा यहां पर profit हो गया समझ गया हो गया simple तरीके से मैंने बताया है ज्यादा इसमें tough नहीं है अभी जो question simple simple है बस यहां पर आप से चारीका सिखते चाओ जब टीपी का लाएगा तो इसी को हम लोग जल जल्दी यूज करेंगे clear है बड़ा जापना अगला next question देखते है हाँ तो अगला सवाल आपके screen फिर अगला सवाल करें the cost price of a shirt and a pair of trousers is 371 चीक है if the shirt cost 12% more than the trousers find the cost price of the trouser ठीक है देखिए simple सा सवाल ही यहां पर क्या बोला जाना एक cost एक मेरे पास shirt है और एक pair of trousers है जिसका cost कितना 371 है ठीक है अब क्या बोला if the shirt cost 12% more than the trouser जो trouser का जो cost है उससे मेरा shirt का जो cost है वो कितना 12% ज्यादा है तो find the cost price of the trouser तो cv बताना है किसका trouser का clear है यहां दख समझ गयोगे चलिए अब देखिए shirt का cost price plus trouser का cost price कितना total sum इसका 371 यह लिखेंगे हम लोग ठीक है अब क्या बोला shirt का cost price है वो कि आपको 12% ज्यादा है किसे trouser से तो 12% ज्यादा है trouser से तो मैं कितना लिखूँगा यहां पे ट्राउजर का जो rate है उससे क्या है 12% ज्यादा तो मैं यहां पर डारेक्ट लिख सकता हूँ 1.12 cost price of trouser समझ गया है यही चीज़ आना चाहिए इसी तरह आना चाहिए न ठेक है अब देखिए अब इसी चीज़ को मैं यहां पर पूट कर दूँगा तो यहां पर मैं लिख सकता हूँ 1.12 tcp हमें cost price किसका निकाला तो इसी जगए निकालना तो इसी जगए पूट कर देते हैं plus t of cost price is equal to 371 जिसको चली जोड देते हैं जोडने पर आ जागा 2.12 ट्राजर और cost price 371 इसके बाद ट्राजर और cost price is equal to 371 इंटू क्या आ जागा है आप है 100 और बटे में क्या लिख लोगए इसका answer रहा तो कॉंस ओप्शन सही है हमारा C option क्या यहां से सही हो जागा ठीक है simple सा सवाल था यह आप खुछ से भी बना सकते हो जैसे इसे बोलता जा रहो ऐसे से करते जाना ठीक है चलिए अगला सवाल देख लेते हैं हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर एकला सवाल के एक पेट शॉप ओनर सेल्स टू पपीज अड़ सेम प्राइस वन ओन वन ही मेक्स ए प्रॉफिट और ट्वेंटी परसेंट ऑन दा अदर ही सफर से लॉस ऑफ ट्वेंटी परसेंट फाइंड ही लॉस और ग गयिंट परक वॉस अंग लिफिट अव ही क्या है यहां तो यहां सवाल को है और दूसरी से एक को बोलगते आपको दीखेंच से एक को सवाल सिमी मौ बेच रहा है और दूसरे को 20% के loss से बेच रहा तो यहां पर हमेशा क्या होगा हमेशा आपको loss होगा हमेशा क्या होगा loss होगा कितना loss होगा जितना देर है मैं आपको लिखवा देता हूँ 4% & square बटे में 100 होता है ठीक है इसका फॉरूल्ला पयाद रहा है र prestigious का स्कार बटे म् exfoli E यहां पर चार सो जाएगा यहां पर बटे में क्या हो जाएगा आपको सव जागा मुझाल कीण त्यक्ति त्यक्तित का क्या होगा loss होगा, always loss होगा, इसका ध्यान रख़िएगा. तो loss कितना होचाएगा? four percent का क्या होगा? लास हो रहाएई. यहाँ पे देखी जे गेंअ यहाँ तर्फ यहाँ possession solution क्या होगा? Loss of four percent. यह क्या होचाना चाहिए चाहिए साहिए ? इस तरगे ठीक है चली बढ़ते अपना अगला सवाल देख लिए जा हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर अगला सवाल क्या है the mark price of a table is 1200 which is 20% above the cost price it is sold at a discount or 10% on the mark price find the profit percent क्या हो रहा है actually मैं यहां पर हो क्या रहा है कि एक table है जिसको CP से 20% बढ़ा के कितना 20% बढ़ा के increase करके कितना रखा गया mark price उसका 1200 अब उसके बाद क्या बोल रहा है कि जो 1200 है उस पर मैं आपको कितना दे रहा हूँ दुकान वाले को कितना profit percent होते को इस चीज में करना कुछ भी नहीं होता है यहां 20% और 10% जो भी है इसका क्या ले लो successive percentage निकाल लो वही जो आया है कि आपका क्या हो जागा यहां पे उत्तर हो जाएगा 20 percent का profit हो रहा है इसको क्याअए लिख सकते है ? 1 x 5 से increase हो रहा है फ्रक्शन में रहे लिख सकते हैं और क्या हो रहा है ? 10 से decrease हो रहा है decrease हो रहा है थीक्रिषा जलिए भी संस्क्क्रेशिव निकाल ले 5 था 6 हो गया और यहां पर 10 था 9 हो गया एक से decrease हुआ ना, तो 10 था तो 9 हो गया, यह 5 था increase हो रहा था तो 5 से 6 हो गया, multiply कर तो यह हो गया 50, और यह कितना हो जागा, 9 चक 54 हो जागा ना, यहां पर क्या लिख लेंगे, 54 लिख लेंगे, clear है, कितना का difference है, 4 का difference है, कितना हमें, 50 हमारा base है, इंटु क्या कर लोगे? 100 कर लोगे तो ये कितना चला जागा? 2 से चला गया ये कितना हो जागा? 8 प्रतिशत तो 8 प्रतिशत का क्या होगा? यहां पे उसको दुखानदार को profit हुआ तो कौनस option से हो जाना है? जाए हमारा B option क्या हो जागा? यहां से correct हो जाएगा ठीक है फ्रेंड्स आयोब आपको ये question का solution समझ में आगया आप लोगों को चलिए अब अगला सवाल देख लिया जाए हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके screen पर है अगला सवाल क्या है 125 toffees cost 75 find the cost of 1 million toffees if there is a discount of 40% on the selling price for this quantity ठीक है यहां पर क्या बोला जा रहा है कि 125 toffees 75 रुपे में मिलते हैं 125 toffees कितने मिलते हैं 75 रुपे मिलते हैं find the cost of 1 million toffees 1 million toffees का आपको बताना है जबके उसमें कितना दिया जा रहा 40% का discount दिया जा रहा किस पे selling price समझे सवाल को ठीक है 125 जो हमारे पास टॉफी है 125 टॉफी का कितना rate है हमें 75 रुपे तो एक टॉफी का कितना cost हो जाएगा 75 बटे में 125 हो जाएगा ठीक है कितना यह हůज़ागा cost तेर है अब देखेज़िए अब क्या बोलrez हमें कितने लेंए 1 million लेने 1 million बहुत छोग पता हुद lose 1 million होता है किटन decor न रखे amongst टउफी का क्या हो जाएगा cost 1 million टॉफिय कॉस्ट कितना हो जाना चाहिए 75 आब बढ़ने में कितना हो जागए 125 इन्टु क्या कर लेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 यह हो जागा 1 million ठीक है चले इसको solve कर लेते इसको जब आप solve करो ती यहा जागा कितना 6 lakh 6 lakh ठीक है 6 lakh आगया गितना में कोव चैशन जाएगा। 60 gk 60% 60 P 6 क्या करोगा 6,00,00,00 . अब बटे में क्या करोगा साथ बटे में 100 यह 2-0,20 cancels हो गए यह 6,66 66 ho जाएगा 66,6 35,00 कितनी 0 हो जाएगा ? एक, दो ती और 4,0 हो जाएगा एच्छा तिन लाग कितना हो जागा शाठ अठाट जागा तो यहीं किया हो जागा आपका अंसर हो जागा सबस्क्स्पोर है हमारा सभा क्रेक्ट हो जाएगा यहां नzhट समझ गोगे चलिए पर अगला सवेल इस इतना important थें आप खुद भी बना सकते हो ठीक है चलिए अगला सवाल देख लिया जाए हाँ तो दोस्तों अगला सवाल जाए दोनों एक साथ में है आए एक एक करके देख लेते दोनों को यहाँ पर क्या वोले शॉपकीवर marks the price of an article at 80 रूपीज find the cost price if after allowing a discount at 10% he still gains 20% on the cost price ठीक है इस सवाल में क्या वोले है एक दुकानधार जो है अपने price को marks the price at an article of 80 रूपीज बढ़ा के उसने रख दिया अब हमें cost price बताना है कि जबकि उसको 10% भी अगर वो discount देता ना तो उसको 20% का क्या हो जा रहा है profit हो जा रहा है तो हमें यहाँ पर क्या बताना है cost price बताना है समझ गया चलिए पहले 16 नमबर solve कर लेते हैं फिर उसके बाद हम लोग कौन सा करें 17 नमबर करेंगे ुछीब कुछ x CP था हमें नहीं पता है वही चीज जिए घयात करना हमें यहां पर उसने बढ़ा दिया markup कर दिया और markup करने क compress कि science का कर दिया बढाने की बाद कितना रुपाय का सोफ . अब 20 रुपए में उन्होंने क्या किया, असी रुपए में उन्होंने 10 ृपई में 10% इसका दिसका लेज गाका कितना हो जागा? अथ कितना हो जागा? आथ हो जागा न, इसका 10 पर लेज़ गाए one आठ यहाँ पर मािनस करने पर इसको 72 रुपे में बेचने पर इसको फॉफिट कतने का और अभी अभी इसade अभी परके क्या है ही तो तो एक चीज़ कर सकते हो कि 20 जो है हमारा X परसेंट और 10 परसेंट का क्या है यहाँ पर सक्सेसिव है उस हिसाफ से भी आप निकाल सकते हो चाहो तो तो देखो कैसे निकल सकते हो उस तरह से अगर हम निकालना चाहे तो यह 20 हो जाएगा इदर यहाँ पर X हो जाएगा positive में discount है 10%-10 यहाँ पर 10X बटे में क्या लिख लेंगा 100 यह 0-0 का कैंसल लाट होगे 10 इधर आ जाएगा तो यह कितना हो जाएगा 30 हो जाएगा यह 3 से चल या 3 3 यह पर 10 हो जाएगा ठेक है ? ठीक है? कितना जाएगा शर। यह 10 रहगा ने यहाँ पर तो यहाँ पर यह भी कितना हो जाएगा 10 हो जाएगा तो X is equal to X is equal to 100 बटे में 3 । कितना हो जाएगा 100 बटे में 3 । छीक है तो हमसे क्या पुझा जारा, cost price पुझा जारा, तो यहां से भी आप निकाल सकते हो, ठीक है, यहां पर आपा कितना होगा है, 100 बटे में 3 प्रतिशन, यहां से भी आप निकाल सकते है, तो इस इंक्रीज करके हमने रखा था, ठीक है, एक तरीका तो यह हो गया, और दूसरा तर से क्या होना चाहिए, माइनस कर देंगे, इसमें से 12, और यह कितना हो जागा, आपका 60, 60 क्या हो जागा है, आपे CP हो जागा, तो 60 is the CP, ठीक है, एक तरीका यह है, ठीक है, अगर मैं यहां से निकालना चाहूँ, 100 बटे में 3 परसंट से, यहां से मी निकल सकता, कोई दिक्क 1 by 3 से क्या हो रहा है, इंक्रीस हो रहा है, तो कितने से डिक्रीस होना चाहिए, 1 by 4 से, तो 4 to 8 हो जाएगा, यह 20 क्या कर देंगे, इसमें से माइनस कर देंगे, कितना जागा है, 60 है, यहां से भी 60 यागा, चाहिए जैसे चाहँ हो, वैसे आप सॉल्व कर सकते हो, ठीक है, त आप चली 17 नमबर सॉल कर लेते, तो 17 सॉल करने के लिए क्या है, in 16, question number 16, what will be the selling price of the article, if it allows two successive discounts of 5% each, 5 प्रतिशत इच का क्या कर रहा हो, वो successive percent कर रहा, तो उसको selling price बताना, क्या बताना है, यहां पर selling price बताना, ठीक है, चली निकाल लेते है, two successive दिया है, ठीक है, तो 5 प्रति यहां पर देख लो, तो चार सो कितने के बरावर है, यहां पर देख लो, टीक है, 400, जो हिए वो कितने के बरावर है, यहां परمة, 80 के बरावर है, हमें किसकी value निकालना है, 361, 361 कितने बभ़ावर हो जागा? 80, में 400 क्या कर लोगे? 361 यह हो जागा, यह कितने ही चला जागा? 5 से चला जागा और यह कितना हो जागा? 5, 7, 25 हो जागा और यह हो जागा अपका कितना? 2, 10 और फिर कितना हो जागा यहाँ पे? 2, ठीक है? ठीक है friends तो बढ़ा जाए अपना अगला सवाल देखते हैं हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर अगला सवाल के a dozen pairs of gloves quoted at 80 are available at a discount of 10% ठीक है find how many pairs of gloves can be bought for rupees 24 ठीक है देखिए यहाँ पर क्या वोले जारा पहले सवाल को समझ लीजे एक dozen of pairs है gloves के एक dozen मतलब 12 12 gloves कितने मिलने 80 रुपए में available है ठीक है जिस पे उन्हें discount मिलता है कितना 10 प्रतिशत का कितने मिलता 10 प्रतिशत का discount मिलता है find how many pairs of gloves can be bought for rupees 24 तो 24 रुपए में हम कितना gloves लेंगे यह में यहाँ पर बताना है देखिए समझेए सीधा सीधी समझेए dozen pairs of मतलब 12 एक दर्जन में कितने होते होते है तो 12 gloves जो है कितना quoted है उसको 80 रुपए कितना 80 रुपए quoted है जिसमें 10 प्रतिशत का क्या दे रहे है हम लोग दिसको डिसकॉंट दे रहे तो 10 प्रतिशत का अगर हम इसमें डिसकॉंट देंगे कितना हो जाग nomésstory है यह 72 हो जागा तो ग्लुफ centers मुह बान कीटना диसकॉंट मेल रहा बार क्लब ग्लब लुए 12 बार क्लल जाोइग है अब मुझे बतना है कि 24 रुप मुझे कितने 24 यह होगा यह 3 से चला जाएगा चला जाएगा और यह 3 से चला जाएगा कितने हो जाएगे 4 pair of gloves हमें और मिल सकते हैं 4 रुपेया तो काउन से ऑप्शन से हो जागा हमारा A option हो जागा है यहां से correct हो जाएगा ठीक है friends आई हो आपको यह भी question का solution समझ में आ गया होगा चले बढ़ते अपना अगला सवाल देख लिया जाए हां तो दोस्तो अगला सवाल आपके screen पर है अगला सवाल के find the single discount equivalent to the discount series 5% 20% 10% तो यह जो हमारे बास तीन discount दे रखा गया तो इसका equivalent discount हम हम यह बताना है कॉनकों से तीन discount है एक तो 5% एंग 12% और दूसरा का है 10% तो इस प्रतिशत को फ्रैक्शन में कैसे लिख सकते हो個人 बटे में 20 और क्या और है değiş हो रहा है इस 20% को कैसे लिखते हो एंग में 5 यही क्या और है डिक्रीज और 10% को तो कैसे लिख सकत हूं, बैटे में 10 यह भी क्या हुर रहा है, decrease हो रहा है अब इसके equivalent आपने बताना जली बता जीते हैं यहां इसे लिख सकते हैं 20 का कीतना हो गया?, 19 हो गया ठीक है अब पांच का कीतना हो जागा, पांच का चार हो गया और 10 कह कितना हो गया न होगए सब सुब इसकांट हो रहा है ये कितने चला ído अधया सब सकते हैं participate । 25 यkg यह कितना लिख लिएगा इसको 500 लिख लेंगे सब को गुना कर दियना और एहां पर इसको कितना लिख लेंगे 171 ठीक है 171 हो जाएगा ठीक है अब दिखिए कितना का डिफरेंस हो दोनों के बीच में इन दोनों के बीच में कितने का डिफरेंस है अगर आप डिफरेंस निकालोगे तो यहां पर आ जागा कितना यहां पर लिख लेंगे अब लोग एक तो आ जागा आपका 9 ठीक है और यहाँ पर कितना जगा 7 हो जागा ना 79 ठीक है अब बटे में कितना जगा पर 2500 हो में इंटु क्या कर लेंगा 100 ये गया ये गया 5 से चला गया और ये कितने से 2 से चला गया ठीक है 298 हारा हो गया 14 और एक 15 बटे में आगया 5 ये हो जागा कितना 31.6 प्रतिशत तो हमारा जो एक्युवेलेंट डिसकांट हो जाएगा 31.6 परसेंट तो कौनस ऑप्शन से हो जागा हमारा बी ऑप्शन क्या हो जागा है यहां से करेक्ट हो जाएगा ठीक है फ्रेंट्स चला जाए अपना अगला सवाल देख लेते हैं हां तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर अगला सवाल के तो प्रिंटेट प्राइस आफ चल्कूलेटर इस 180 ए रिटेलर पेस 137.7 पर राट रट बाइटिटिंग सक्सेश्चिव डिसकांट टो 10 10% and another rate which is illisible what is the second discount rate ठीक है यहां पर क्या बोल रहा है कि printed price का calculator पर 180 रूपय है लेकिन एक retailer ने कितना pay की है retailer ने कितना में उसको बेचा 137.7 ठीक है दो discount उसको मिले एक तो discount मिला उसको 10% का successive discount और दूसरा क्या हमें पता नहीं है तो हमें second discount का rate बताना है ठीक है तो हमें overall पहले discount जानना पड़ेगा तब जाके निकाल पाएंगे ना हमारा दूसरा वाला discount क्या था तो उसके लिए हम क्या कर लेंगे यहां पर 180 और कितने बेचा वो 137.7 और बटे में कितना base price मेरा 180 है ना into क्या जगा यहां पर 100 clear रहां था ठीक है इसको जब पूरा solve करोगे तो हमारा जो overall discount आएगा overall discount मेरा कितना आ जगा यहां पर इसको जब solve करोगती यह आ जगा हो कितना 23.5% इत्मा मेरा क्या मिला overall discount मिला एक तो मुझे पचा यह 10% है और दूसरा मैं माल लेता हूँ एकस परसेंट है इसको चली solve कर लेते यह मेरा क्या discount मिला इसलिए इसको negative मिलिया हूँ ठीक है अब आगे बढ़ते हैं यहां पर 10 है और यहां पर इसको यह discount हो तो यह भी minus है four minus D और यहां पर आजयगा minus minus का हो आजए प्लस होना चाहिना यहां पर लिखेंगे plus 10 into डी आप बटे में क्या हाज हए यहां पर 100 यह 0 यह जिरो यहां से cancel out होगे 10 इधर चला जाएगा तो 10 अगर इधर आएगा तो माइनस क्या होगा 13.5 is equal to minus d अब प्लेस में क्या होगा d बटे में 10 clear रहे हैं तक समझगे चले भी इसको solve कर लेते इसको जब solve करेंगे तो यह आजागा आपका minus 13.5 और इसको solve करेंगे तो माइनस 90 बटे में 10 हो जागा यह मैनस मैनस क्या होगा cancel out हो गया और इसको अगर हम लोग अगर निकालना जाएंगे तो यह हो जागा 13.5 into क्या हो जागा आपका यहां पे 10 बटे में क्या हो जागा आपका 9 यह 9 से चला जागा 9 बज़े 45 हो जाएगा और 1.5 into 10 हो जागा कितना 15 परसेंट तो 15 परसेंट का क्या था यहां पे आपको discount था तो कौनसा option से हो जाना चाहिए हमारा B option क्या हो जागा है यहां से correct हो जाएगा ठीक है फ्रेंट्स तो दोस्तों यहीं पर यह वीडियो समाप्त होती है यह हमारा अंतिम सवाल था और इस वीडियो को चाहसे मैंने आपको पहले ही बताया है कि इस वीडियो का आपको PDF format नीचे description box में मिल जाएगा आप चाहो तो download करके अपने feature reference के लिए रख सकते हो और लोगों के साथ भी शेयर भी कर सकते हो ठीक है तो और यह कमिट करना मत भूलिएगा और पहली बार अगर इस चैनल पे नहीं थे पहली बार इस वीडियो को देख रहे हो तो यह लाइक ज चलिये at last दो सु thank you so much for watching my video and best outlook for your future